Hello students, how are you? Welcome to the Hindi class. सभी बच्चे अपनी hindi पाठमाला उमंग भाग छह निकाल लीजिए और ध्यानपूर्वक आज का सेशन अटेंड कीजिए। सभी बच्चे अपनी पुस्तक का पाठ पंद्रह Ek geet ke kahani निकाल लीजिए। बच्चों, हमने अपने पिछले सेशन में पाठ पंद्रह के शब्द संपदा में दिए गए कठिन शब्दों के अर्थ जानकर उनसे वाक्य बनाने सीखे थे और पाठ की बैक एक्सरसाइजेज, एक्सरसाइज नंबर वन और एक्सरसाइज टू पर डिस्कशन की थी। आज की कक्षा में हम बाकी एक्सरसाइजेस पर डिस्कशन करेंगे। तो चलिए चलते हैं एक्सरसाइज नंबर तीन पर। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। रिक्त स्थान यानी फिलअप्स। बच्चों, यहाँ पर आपको कुछ फिलअप्स दी गई हैं। आपने पाठ के अनुसार उस फिलअप्स का सही शब्द छांटकर फिल करना है। पहला फिलअप्स देखिए, इस पाठ में शहीदों को डैश दी गई है। तो पाठ के अनुसार यहाँ पर शब्द आएगा श्रद्धांजलि। श्र आधा द, ध को आ, अंग ज, ल को छोटी ई, श्रद्धांजलि। तो बच्चों, इसी तरह आपने बाकी के फिलअप्स स्वयं फिल करने हैं। चलिए आपके लिए मैं एक बार इन फिलअप्स को पढ़ देती हूँ। ख, भारत के तीन हिस्से भारत डैश पश्चिमी पाकिस्तान थे। ग, उस समय सारे कार्यक्रम डैश होते थे। घ, यह मुखड़ा डैश जैसा लग रहा था। ज्ञ, मुंबई में गीत का डैश जोरों से होने लगा। च, आज भी इस गीत को सुनकर तन में डैश सी होती है। चलिए बच्चों, अब चलते हैं एक्सरसाइज नंबर फोर पर। सही विकल्प पर सही लगाइए। बच्चों, यहाँ पर आपको जो प्रश्न दिए गए हैं उनके साथ आपको चार-चार विकल्प दी गई हैं। तो बच्चों, आपने सही विकल्प को चूज करना है और उस पर सही का निशान लगाना है और उसे अंडरलाइन भी करना है। जैसे पहला मैंने किया हुआ है, क, भारत के लोगों ने किस युद्ध में अपने प्राण गंवाए? पहला आप विकल्प देखिए, पाकिस्तान भारत युद्ध में, जापान भारत युद्ध में, नेपाल भारत युद्ध में, चीन भारत युद्ध में। तो बच्चों, इस पाठ में चीन और भारत के युद्ध की बात की गई है, तो इसका सही विकल्प है चीन भारत युद्ध में। तो आपने इसको सही का निशान लगाना है और इसे अंडरलाइन भी करना है।
बच्चों, बाकी के प्रश्न मैं उनके विकल्प सहित आपके लिए एक बार पढ़ देती हूँ। ख, खून से सनकर क्या लाल हो गई थी? भारत की प्रमुख नदियाँ, भारत की बर्फीली हवाएँ, भारत की सफ़ेद और बर्फीली चोटियाँ, कोई भी नहीं। ग, उस समय के संगीत निर्देशक कौन थे? सी रामचंद्र, लता मंगेशकर, उषा मंगेशकर, ये सभी लोग। घ, लता मंगेशकर का स्वर कैसा था? गर्वीला, चुनौती भरा, लड़खड़ाया, रोने वाला। चलिए अब चलते हैं बच्चों भाषा की बात पर। एक्सरसाइज नंबर एक, निम्नलिखित राष्ट्रों की भाषाओं के नाम लिखिए। राष्ट्रों यानी देशों, नेशंस, भाषाओं यानी लैंग्वेजेस। तो बच्चों यहाँ पर आपको देशों के नाम दिए गए हैं, आपने इन देशों की प्रमुख भाषाओं के नाम लिखने हैं। जैसे पहला देखिए भारत, तो भारत की राष्ट्रभाषा है hindi. ह को छोटी ई आधा न, द को बड़ी ई, hindi. अगला लंका, लंका की राष्ट्रभाषा है सिंहली। स को छोटी ई अंग ह ल को बड़ी ई सिंहली। जापान, जापानी। इसी तरह अगली पंक्ति पर चलिए तिब्बत, तिब्बत की राष्ट्रभाषा है तिब्बती। त को छोटी ई आधा ब ब त को बड़ी ई तिब्बती। इसी तरह अगला देश नेपाल, तो नेपाल की राष्ट्रभाषा है नेपाली। रूस, रूसी। अमेरिका की राष्ट्रभाषा है अंग्रेजी। अ को अंग, ग के पैर में पदेन, ऊपर ए, ज के पैर में नुक्ता, बड़ी ई, अंग्रेजी। इसी तरह बेटे अगला अफ्रीका, अफ्रीका की दो मुख्य भाषाएँ हैं, अंग्रेजी और फ्रेंच। फ के पैर में पदेन, ए, अंग, च, फ्रेंच। अगला चीन, तो चीन की राष्ट्रभाषा है चीनी। चलिए अब एक्सरसाइज नंबर दो पर चलते हैं। पाठ से र की अलग अलग मात्रा वाले शब्द लिखिए। तो बच्चों hindi भाषा में र की तीन मात्राएँ होती हैं, री, पदेन और रेफ। तो आपने इन र की मात्रा वाले शब्द इस पाठ में से ही छांट कर लिखने हैं। पहला देखिए जागृत, जकुआ ग के पैर में री त जागृत। अगला शब्द प्रदीप, प के पैर में पदेन, द को बड़ी ई प प्रदीप। निर्माण, न को छोटी ई मकुआ ऊपर रेफ अण निर्माण। इसी तरह बच्चों र की मात्रा के और भी अन्य शब्द इस पाठ में आए हैं, जैसे जागृति, प्राणी, प्रधानमंत्री, बर्फीला, प्रयत्न, जागृत, दुर्घटना आदि।
चलिए अब एक्सरसाइज नंबर तीन पर चलते हैं। वर्ण विच्छेद कीजिए। बच्चों, वर्ण विच्छेद मीन्स शब्दों में से वर्णों और उनकी मात्राओं को अलग करना। बच्चों, यहाँ पर आपको कुछ शब्द दिए गए हैं, आपने उन शब्दों में से वर्णों और उन पर लगी मात्राओं को अलग करना है। बच्चों, वर्ण विच्छेद करते हुए ध्यान रखना चाहिए कि जिस व्यंजन पर मात्रा नहीं लगी होती उस व्यंजन के नीचे हलंत लगाकर उसे आधा कर दिया जाता है और प्लस लगाकर अस्वर बाहर लिख दिया जाता है। और जिस व्यंजन पर मात्रा लगी होती है उस व्यंजन के नीचे हलंत लगाकर फिर उसे आधा कर दिया जाता है और मात्रा वाला वर्ण प्लस लगाकर लिख दिया जाता है। जैसे पहला शब्द देखिए, पसंदीदा। तो बच्चों, यहाँ पर प व्यंजन पर कोई मात्रा नहीं लगी है, तो इसलिए हम लिखेंगे प के पैर में हलंत प्लस अ। इस तरह प के साथ
स के ऊपर अनुस्वार यानी अंक की बिंदी लगी हुई है।
मतलब यहाँ पर आधे न की ध्वनि आ रही है, तो हम पहले स को हलंत लगाकर उसे आधा करेंगे, फिर लिखेंगे प्लस और फिर स में से अस्वर बाहर निकाल कर लिखेंगे और फिर लिखेंगे प्लस और अंग को हम आधे न का रूप देंगे यानी न के नीचे हलंत लगाएंगे। इसी तरह बच्चों, स से अगले वर्ण पर द को बड़ी की मात्रा लगी हुई है, तो हम पहले द को हलंत लगाकर आधा लिखेंगे, फिर लिखेंगे प्लस और बड़ी ई की मात्रा को ई स्वर के रूप में लिखेंगे। फिर अगला शब्द है द को आ, तो पहले द को हलंत लगाएंगे और द के साथ प्लस लगाकर आ की मात्रा को आ स्वर के रूप में लिखेंगे। तो बच्चों, इस तरह आपने बाकी शब्दों के भी वर्ण विच्छेद करने हैं। जैसे अगला शब्द है आक्रमण। तो बच्चों, आक्रमण शब्द का वर्ण विच्छेद बनेगा आ। बच्चों, यहाँ पर आ पहले से ही स्वर है, वर्ण विच्छेद करते समय लिखेंगे आ प्लस। आ से अगला वर्ण है क्र। यहाँ पर क के पैर में पदेन लगा हुआ है, तो इसका वर्ण विच्छेद होगा क के नीचे हलंत प्लस आधा र यानी र के नीचे हलंत प्लस अ। अगला म, म के नीचे हलंत प्लस अ प्लस अण के नीचे हलंत प्लस अ। अगला शब्द देखिए झकझोर। तो बच्चों, झकझोर का वर्ण विच्छेद होगा झ के नीचे हलंत प्लस अ प्लस क के नीचे हलंत प्लस अ प्लस झ के नीचे हलंत प्लस छोटा ओ प्लस र के नीचे हलंत प्लस अ।
चलिए अगली पंक्ति पर चलते हैं। बच्चों, अगला शब्द है उत्साह। उत्साह का वर्ण विच्छेद होगा उ। बच्चों, यहाँ पर उ पहले से ही स्वर है तो इसका वर्ण विच्छेद करते समय लिखेंगे उ प्लस अगला आधा त। आधा त पहले से ही आधा है तो इसे लिखते समय त के नीचे हलंत लगाएंगे और इसमें से अ स्वर बाहर नहीं निकलेगा। त से अगला वर्ण है सा, तो इसका वर्ण विच्छेद होगा
स। स के नीचे हलंत और स के साथ आ की मात्रा लगी है तो हम आ स्वर को लिखेंगे प्लस ह के नीचे हलंत प्लस अ। इसी तरह बच्चों हौसला, ह के नीचे हलंत प्लस बड़ा औ प्लस न के नीचे हलंत, क्योंकि बच्चों औ की मात्रा के साथ अंग यानी अनुस्वार आ रहा है, इसलिए हम अनुस्वार को आधे न के रूप में लिखेंगे। उसके बाद प्लस स के नीचे हलंत प्लस अ प्लस ल के नीचे हलंत और ल के साथ आ की मात्रा लगी है तो हम प्लस लगाकर आ स्वर को लिखेंगे। शब्द देखिए कल्पना, क के नीचे हलंत प्लस अ, यहाँ पर बच्चों ल आधा है तो इसलिए यहाँ पर सिर्फ हम ल के नीचे हलंत लगाएंगे और उसमें से अ स्वर को बाहर नहीं निकालेंगे क्योंकि ल पहले से ही आधा है। उसके बाद प के नीचे हलंत प्लस अ प्लस न के नीचे हलंत प्लस आ। तो बच्चों अब आपको वर्ण विच्छेद करना आ गया होगा।
तो बच्चों, आज के सेशन में हमने पाठ पंद्रह की बाकी की बैक एक्सरसाइजेस पर डिस्कशन की। अब आपने इन सभी एक्सरसाइजेस को अपनी बुक पर सॉल्व करना है और रिवाइज करना है। हम अगली कक्षा में जल्द मिलेंगे।
Till then, have a nice day.